semester 1 में subject selection केसे करें आज उसी के बार में हम बताएंगे और season 2020 से 27 के 20 में जो रहेगा उसके बारे में तो जैसे example हम ले ले थे social science social science में क्या होता है कि जैसे आपका honor subject होता है वो आपका fix है कि आप जो select की है वही रहेगा उसके बाद आ जाता minor course minor course में जैसे आपको बहुत सारा option है जैसे कि यहाँ पे दिखाया जारह कुछ 18 है तो 18 में से आपको एक select करना है जैसे हिंदी, English, Sanskrit है तो तीनों में से आप एक को select करके रख लीजिएगा उसके बाद आपका आजाता है multi-discipline इसमें जैसे आपको हिंदी, physiology, Sanskrit, English तो आप जो minor course में select की हैं उसके अलावा आपको तिसरा subject इसमें select करना है बाद जो तीन course है वो आपको college द्वारब प्रवाइड किया जाएगा अब आजाता है जैसे humanities इसमें कहा है कि आप तो honor select कर चुके है minor course आपको इतना सारा option है इसमें से एक select कर लिजे फिर आजाता है multi discipline जिसमें history है economics है, political science है तो इस समय से भी आपको एक select करना है अच्छा जिसको आप select कीजिएगा उसको आप अगला semester में आपको नहीं मिलेगा इसलिए थोड़ा अपना अच्छा से देखके और select कीजिएगा फिर आपका ये तीन subject जो है आपको college दुआरा दिया जाएगा अब वोगिया natural science जैसे कि आपका इसमें से एक नएक subject select करके रखे होंगे honors जो होता है उसके बाद आगया minor course minor course में आपको इतना सारा option दिया जाएगा जिसमें से आप एक select कर लिजेगा जैसे कि आप जो honors रखे हैं उसके अलावा दूसरा subject को आप इसमें हम रख सकते हैं उसके बाद आजाता है आपका multi discipline उसमें क्या कि आप ये दोनों में जो select कर चुके हैं उसको उसके अलावा जो तीसरा रहेगा आपको इसमें select करना है उसके बाद आप कहा जाएगा mailing subject इसमें है जैसे हिंदी या English दोनों में से एक को select कर लिजेगा फिर आप कहा जाएगा skill तो इसमें से तो digital education और mathematics दिया गया है तो दोनों में से एक option आपको दिया जाएगा and value aid course तो आपका fix रहेगा इसी परकार आपका जो अगला subject होगा जो अगला दूसरा honors रखाया उसके लिए कुछ same process होगा आपको screenshot हम लगा देंगे आप उसमें से एक को select कर लिजेगा अब है commerce का commerce का जैसे कि वो तो honors अपना select कर लिया है उसके बाद आपका minor course आजाता है minor course में आपको चार option है चार option में आप एक को select कर लिजेगा उसके बाद जो तीन बचेगा वो अगला semester में आपको select करना है क्योंकि जो जिसको आप select कर चुके हैं semester one में उसको semester two में आप select नहीं कर सकते हैं उसके बाद आजाता है multi discipline इसमें है history, economics, political science है इस सब में से एक को select करना है same process रहेगा कि semester two में आप जाईएगा तो उसमें आपका subject इसमें नहीं मिलेगा list में जैसे कि आप history इसमें select करके रखे हैं तो आपको semester two में किया है कि history नहीं मिलेगा उसके अलावा जो subject हैं उसको आप select कर सकते हैं बाकी तो इधर तीनो subject same है जैसे किसी का है history honors तो उसको minor में क्या रखेगा जैसे कि मान लेते हैं minor में उसमें रखा political science उसके बाद आजाता है उसका military discipline उसमें जैसे उसमें रख लिया हिंदी उसके बाद आजाता है value added उसमें आपका तो fix रहेगा उसके बाद आजाता है skill में क्या है कि जैसे एक है digital education and एक है mathematics दोनों में से एक को select कर लिजेगा उसके बाद आजाता है six subject आपका जो रहेगा वो हिंदी है English दोनों में से एक को select कर लिजेगा झाल झाल